बॉलिवुड एक्ट्रेस जया बच्चन आज भले ही फिल्मों में नजर ना आती हूँ लेकिन एक वक्त ऐसा था जब अपने दम पर वो इंडस्ट्री की टॉप एक्ट्रेसिस के बीच अपनी गिंती करवाया करती थी अपने टालेंट के बलबूते लाखों लोगों के दिलों पर राच किया करती थी फिल्मी दुनिया से हटकर राजुनीती के अखाडे में भी जया जी ने अच्छा खासा नाम कमाया लेकिन अपने करियर के पीक पर रहते हुए उन्होंने अक्टिंग की दुनिया छोड़ दी इसके पीछे की बज़ा रही उनकी बेटी श्वेता बच्चन नंदा मध्यप्रदेश के जबलपुर में जन्मी जया बच्चन के पिता तरुन कुमार एक मशूर लेखक और कवी थे ऐसे में उनके घर हमीशा से पढ़ाई लिखाई का महौल था अपने रुज़ान के चलते जया जी ने फिल्मी करियर की शुरुवात की गुड़ी फिल्म में काम किया और उसके बाद तरक्की की उड़ान उड़ ली एक के बाद एक हिट फिल्मों में वो काम करती गई इस दौरान अमिताब बच्चन को दिल दे बैठी शोले की शूटिंग के दौरान जया बच्चन गर्भवती थी उनके पेट में बेटी श्वेता बच्चन थी जया बच्चन दो बच्चों की मा बनी लकतार काम कर रही थी लेकिन एक दिन उनकी बेटी श्वेता बच्चन नंदा ने कुछ ऐसा कह दिया कि जया जी ने फिल्मी दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ने का मन बना लिया दरसल फिल्म सिलसिला में जब जया बच्चन काम कर रही थी उनकी ननही बेटी श्वेता ने कहा आप हमारे साथ घर पर क्यों नहीं रहती काम सिर्फ पापा को करने दीजिये दरसल जया बच्चन अपने काम के चलते बच्चों को वक्त नहीं दे पाती थी और बेटी श्वेता को घर पर मा की कमी खलती थी जब जया जी को एहसास हुआ कि उनकी बेटी की जिंदगी में मा की कमी हो गई है जया जी ने पैसला कर लिया कि वो फिल्मों में काम नहीं करेंगी और आक्टिंग से दूर हो गई नेक्स्ट नाइन न्यूस रूम की रिपोर्ट